नमस्कार बच्चों, स्वागत है आज की कक्षा में आपका। तो बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कक्षा आठवीं विषय सामाजिक विज्ञान और इसमें भूगोल खंड के अंतर्गत अध्याय दो, जिसका शीर्षक है भूमि, जल, मृदा, प्राकृतिक वनस्पति, वन्य जीव संरक्षण, है ना? इसका पार्ट वन हम देख चुके हैं और इसका दूसरा भाग आज हम करने जा रहे हैं। तो पहले भाग में हमने देख लिया था भूमि और मृदा, इसका किस तरह से संरक्षण किया जाना चाहिए और ये किस तरह से हमारे लिए महत्वपूर्ण है। अब आज हम देखेंगे कि जल हमारे लिए किस तरह महत्वपूर्ण है। तो बच्चों, आपको पता है कि पृथ्वी का लगभग 70 प्रतिशत भाग क्या है? जल है। तो जल की मात्रा बहुत अधिक है पृथ्वी में। अब इतने सारे पानी में मीठा जल अगर देखें तो उसकी मात्रा बहुत कम है। देखिए, दो दशमलव सात प्रतिशत। तो मीठा जल हमारे लिए उपयोगी होता है और यही कम है। ये किस रूप में मिलता है? नदियों, झीलों और भूमि के अंदर भूमिगत जल के रूप में हमें मिलता है। जबकि खारा पानी कहाँ मिलता है बच्चों? सागर और महासागर में। तो ये तो जल की उपलब्धता हुई। देखिए, ये नदी है जिससे हमें मीठा जल मिलता है और नदी कहाँ मिल रही है? सागर में मिल रही है। सागर का पानी कैसा होता है? खारा होता है। अब मीठे जल की कमी हमने देखी, एक तो उसकी उपलब्धता बहुत कम है, बहुत कम मात्रा में उपलब्ध है। ऊपर से हमारी बढ़ती हुई जनसंख्या, व्यापारिक कृषि के तरीके, उद्योग धंधों का बढ़ता हुआ स्वरूप और साथ में नगरों का विकास, ये सभी वो कारण हैं जिसके कारण हमें मीठे जल की समस्या से, मीठे जल की कमी की समस्या से जूझना पड़ता है। तो आगे हम देखते हैं कि हमारे तौर तरीके कैसे हैं जिनसे हम महत्वपूर्ण अनमोल जल को नष्ट कर रहे हैं। देखिए, हम नल खुला करके अगर ब्रश कर रहे हैं, जब तक हम अगर दो मिनट तक ब्रश करेंगे तब तक वो पानी व्यर्थ बहता रहेगा। अब अगर ऐसे ही हम मीठे जल को नष्ट करते रहेंगे तो कल क्या होगा? आने वाले कल में जो नई पीढ़ी है उनके लिए पानी बचेगा ही नहीं, है ना? तो हम अपने भविष्य को सुरक्षित करें, जल बचाएं, जीवन बचाएं।
तो बच्चों, मीठे जल की कमी कुछ देशों में तो बहुत ही भयंकर रूप में है। अफ्रीका के अधिकांश भाग, पश्चिम एशिया के देश, दक्षिण एशिया के कुछ देश, संयुक्त राज्य अमेरिका के भी कुछ भागों में जल की समस्या है और ऑस्ट्रेलिया, यहाँ तो जल की कमी बहुत ही विकराल रूप में है। ऑस्ट्रेलिया में पानी का जो प्रबंधन है बहुत ही ज्यादा समस्यापूर्ण हो चुका है। यह है विश्व में ऑस्ट्रेलिया का नक्शा और यहाँ जो पानी है, पानी के ऊपर सरकार का नियंत्रण कम हो गया है और ये निजी हाथों में चला गया है। जैसे कि चीन की हिस्सेदारी ऑस्ट्रेलिया के पानी की बिक्री पर है। तो सोचिए, एक दिन तो ऐसा भी हो सकता है कि पानी के लिए विश्व युद्ध छिड़ जाए, है ना। अब पानी एक तो कम है, ऊपर से वो प्रदूषित हो रहा है, मतलब गंदा हो रहा है। तो जल के प्रदूषण के क्या कारण हैं? देखिए, कारखानों में क्या होता है, गंदा पानी निकलता है और उसे नदियों में मिला दिया जाता है। इससे पानी क्या होता है, प्रदूषित हो जाता है, पीने योग्य नहीं रह जाता। और साथ ही आज की हमारी जीवन शैली में रसायनों का प्रयोग लगातार बढ़ता जा रहा है और ये रसायन पानी को प्रदूषित कर रहे हैं। देखिए, जो पानी के जीव हैं, आज उनकी भी स्थिति बहुत ही गंभीर हो गई है। आपको ध्रुवीय भालू दिखाई दे रहा है, ये भी जो बर्फीले इलाके में रहता है, वहां पर देखिए किस तरीके का प्रदूषण हो चुका है। पानी में आपको इलेक्ट्रॉनिक गंदगी, प्लास्टिक का सामान, ये सब दिख रहा है और पेंगुइन भी आपको नजर आ रहा है। ये सभी बेचारे अपने अस्तित्व की रक्षा के लिए चिंतित हो चुके हैं। तो हमें क्या करना चाहिए? हमें जल संरक्षण के उपाय करना चाहिए। बच्चों, आपको तो पता ही है कि पेड़ पौधे जो हैं वो जल को आमंत्रित करते हैं, बादलों को आकर्षित करते हैं, तो हमें वन लगाना चाहिए। साथ ही वर्षा के जल को बचाना चाहिए। जो वर्षा का जल ऊपर से नीचे आता है उसे हमें पाइप के द्वारा वापस भूमिगत जल के रास्ते मिलाना चाहिए। और सिंचाई अगर हम करते हैं तो ड्रिप पद्धति का उपयोग करें, इसमें एक एक बूंद पानी का सदुपयोग होता है। स्प्रिंकलर का उपयोग करें। देखिए आपको चित्र में दिख रहा है किस तरीके से स्प्रिंकलर के द्वारा कम पानी से बहुत अच्छे तरीके से जल का सदुपयोग हो सकता है।
और इसके लिए हमें जागरूक होना चाहिए। अगर हम कोई भी काम कर रहे हैं तो पानी का उपयोग सोच समझकर ही करें। अगर हमें आधे गिलास पानी की आवश्यकता है तो उतना ही पानी हम लें, लोटा भर पानी लेके उसे फेंकने की कोशिश बिल्कुल ना करें। ये तो था जल। अब जल के बाद हम देखेंगे प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन। तो देखिए, जहाँ जंगल है वहाँ पेड़ पौधे तो होंगे ही। पेड़ पौधे हमारे सहयोगी हैं। इनके अलावा वन्य जीव भी तो जंगल में ही रहते हैं, है ना? देखिए, हाथी दिखाई दे रहा है आपको। हमारे असम के काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान के हाथी बहुत प्रसिद्ध हैं। आपको जेबरा दिखाई दे रहा है, चीता दिखाई दे रहा है, सिंह दिखाई दे रहा है और जिराफ। ये सभी मनुष्य के सहयोगी प्राणी हैं बच्चों। क्यों? क्योंकि ये पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी तंत्र को बनाए रखते हैं। तो देखते हैं वनस्पतियों का हमारे जीवन में क्या स्थान है। आपको तो पता ही है कि जो हमारा खाना पीना है उसका अधिकांश भाग हमें किससे मिलता है? पेड़ पौधों से मिलता है। हमारे जो घर हैं, घर को बनाने में लकड़ी का इस्तेमाल होता है। वो लकड़ी भी हमें वन से मिलती है, पेड़ों से मिलती है। हम जो सूती कपड़े पहनते हैं वो कपास, हम जो दवाई खाते हैं जैसे कि हम तुलसी पत्ती को औषधि के रूप में यूज करते हैं, नीम की पत्ती को करते हैं, तो ये सब भी वन से मिला। फल, फूल, जड़ी बूटी, शहद और गोंद, इन सब की प्राप्ति हमें किससे होती है बच्चों? वनस्पतियों से ही तो होती है। और हाँ, ऑक्सीजन का संतुलन भी कौन बनाकर रखते हैं? पेड़ पौधे, है ना? किस तरीके से? आपको पता है कि जब उनमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है तो ऑक्सीजन उत्सर्जित होती है और इस तरह से वातावरण में ऑक्सीजन की मात्रा का संतुलन बना रहता है। और पेड़ क्या करते हैं बच्चों? मृदा अपरदन को रोकते हैं। अपरदन अर्थात मिट्टी एक स्थान से दूसरे स्थान चले जाना, जैसे कि हवा के द्वारा बहाना या फिर पानी के द्वारा बहाना। तो मृदा अपरदन को पेड़ कैसे रोकते हैं? इनकी जड़ें मिट्टी को पकड़ कर रखती हैं और बहने से रोकती हैं। भूमिगत जल संग्रह में भी पेड़ पौधे सहायक होते हैं।
देखिए, यहाँ चित्र में आपको रेशम के कीट दिखाई दे रहे हैं, है ना? ये भी हमें पेड़ों से मिलते हैं और रेशम के वस्त्र जो हैं वो भी बहुत काम के होते हैं। और महुआ हो गया, बोड़ा हो गया, ये सभी वनोपज हैं। लाख है, ये भी हमें वन से प्राप्त होता है। चार है, चिरौंजी है, है ना? तो ये सभी देकर वनस्पति जगत हम पर उपकार करता है। अब ये तो वन हो गया। अब देखते हैं कि वन्य प्राणियों की क्या उपयोगिता है। तो वन्य प्राणियों से दूध, मांस, खाल और ऊन की प्राप्ति होती है। और देखिए, परागण के द्वारा वनों की रक्षा कैसे हो सकती है। चिड़िया अगर फूल के पास आती है, उसका रस पीती है, है ना? अब फूल से जो बीज हैं, बीजों के कण चिड़िया के द्वारा दूसरी जगह ले जाए जाते हैं और वहां पर नए पौधे उगते हैं। तो इस तरह से पेड़ पौधों ने चिड़िया का पेट भरा और चिड़िया ने पेड़ पौधों के वंश को आगे बढ़ाने में मदद की, है ना? अब अपघटक और अपमार्जक, ये क्या होता है? जैसे कि कोई वस्तु या कोई जीव अगर मर जाता है तो उसके शरीर का अपघटन, हम कहते हैं ना कि हमारा शरीर पांच तत्वों से मिलकर बना है, तो जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो अपघटक का काम करते हैं, उसको सड़ाकर गलाकर गैस के रूप में या मिट्टी के रूप में उस सड़ी हुई बॉडी को मिला देते हैं। और अपमार्जक क्या हो गया? जैसे गिद्ध है, आपको चित्र में गिद्ध दिखाई दे रहा है। आपने अपने घर के आसपास कभी गिद्ध देखा भी होगा, है ना? बड़ा सा पक्षी होता है। ये क्या करता है? ये इसी प्रकार के मरे हुए प्राणियों के शरीर को खाकर अपना जीवन चलाता है। तो गिद्ध भी क्या कर रहा है? पर्यावरण को स्वच्छ बना रहा है। तो गिद्ध काम करता है अपमार्जक के रूप में। अब जैवमंडल में हम सभी एक साथ मिलके रहते हैं, चाहे पेड़ पौधे हों, चाहे जंगली जानवर हों या फिर मनुष्य। तो मिलकर हम सब किसका निर्माण करते हैं? एक तंत्र का निर्माण करते हैं बच्चों, जिसे कहते हैं पारितंत्र। और वन के प्रकार हम देख लेते हैं। पेड़ पौधों के आधार पे, जलवायु के आधार पे, आकार के आधार पे वन के अलग-अलग प्रकार होते हैं। जैसे अगर बहुत वर्षा होती है कहीं पे तो वहां पे घने वन होते हैं। जहाँ पे सामान्य वर्षा होती है वहां पर घास उत्पन्न होती है, और जहाँ पे कम वर्षा होती है वहां झाड़ियां होती हैं, कटीले पेड़ पौधे होते हैं। और जहाँ बहुत ठंड पड़ती है, बर्फ जमती है, वहां पे अलग प्रकार की वनस्पति जैसे काई या लाइकेन ये सब पाए जाते हैं। देखिए चित्र में आपको टुंड्रा वनस्पति दिखाई दे रही है।
जो बर्फ में भी उगी हुई है, है ना। अब वनों का एक और वर्गीकरण हो सकता है, जैसे कि सदाहरित या सदाबहार वन हो सकते हैं और पर्णपाती वन हो सकते हैं। पर्णपाती मतलब पतझड़ वन, है ना, और सदाहरित यानी सदाबहार वन। तो जो पेड़ अपने सारे पत्ते एक साथ नहीं गिराते उन्हें कहते हैं सदाबहार वन, क्योंकि उन पे हरियाली बनी रहती है। और पतझड़ वन किसे कहते हैं? जो विशेष ऋतु में अपने सारे पत्ते एक साथ झड़ा देते हैं। आगे देखते हैं वनों के बारे में कि ये वन और वन्य जीव <coughs> जब हमारे लिए इतने आवश्यक हैं तो इनका विनाश क्यों हो रहा है? हमने देखा बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण लोग अपने रहने के लिए आवास का इंतजाम करते हैं, अपने खाने के लिए खेतों की संख्या बढ़ाते हैं। तो जब आवास और खेती को बढ़ाते हैं तो शामत किसकी आती है? जंगलों की और जंगली जानवरों की। हम तो खेत बनाने के लिए, मकान बनाने के लिए पेड़ों को काट डालते हैं। अब बेचारे जानवर कहाँ जाएं? फिर उनका जीवन भी अस्त व्यस्त हो जाता है। और बच्चों, जब उद्योग और कारखाने लगाए जाते हैं तो इससे हमारा आर्थिक विकास तो होता है, लेकिन पर्यावरण को लगातार नुकसान होता है। जो हमें ऑक्सीजन पेड़ों से मिल रही थी वो तो मिलना बंद हो जाती है, बल्कि कारखानों का धुआं हमारे जीवन को निगलना शुरू कर देता है। और बच्चों, अवैध शिकार, क्योंकि जिन प्राणियों को संरक्षित रखना है, लोग नासमझी के चक्कर में उनका भी शिकार कर बैठते हैं, तो इससे भी वन्य जीवों का विनाश हो रहा है। और जीवन शैली, सबसे बड़ी बात यह है कि अब जो हमारे रहने का तरीका है उसमें वनों और वन्य जीवों के लिए हमने कोई स्थान नहीं छोड़ा है। अगर हमारे आंगन में दो फुट भी जगह कच्ची छूट जाती है तो हम क्या करते हैं? हम उसे पक्का कर देते हैं। हमें लगता है कि पक्का घर रहेगा तो साफ सफाई रहेगी, पर हम ये नहीं सोचते कि हम अगर जमीन को कच्ची भी रखेंगे तो उसके द्वारा जल उससे रिसकर अंदर जाएगा, वहां पर हम कुछ पेड़ पौधे लगा सकते हैं, है ना। और देखिए, हम पाइप लगाकर अपनी कारों को धोते हैं, ये भी हमारी जीवन शैली है। हम जो कपड़े गंदे नहीं रहते उन्हें भी फटाफट धोने की कोशिश करते हैं और सिंक में लगातार नल चलाकर अपना काम करते हैं, बर्तन धोते हैं, फल सब्जी धोते हैं। तो पानी को बचाने के बारे में हम नहीं सोचते। यहीं पर हमें सोचने की आवश्यकता है कि हम इनका संरक्षण कैसे करें। तो आप देखें, कि जो शासकीय तरीके से हम वनों को बचाने का प्रयत्न करते हैं, उसके लिए देश में राष्ट्रीय उद्यान खोले जाते हैं। और जैव बायोस्फीयर जो लिखा है ना, तो ये एक जैविक प्राकृतिक रूप में जानवरों को बचाने का प्रयास है। ये जैव उद्यान कहा जाता है इनको। मतलब हम जंगल बना के पशु पक्षियों को उनके लायक वातावरण उपलब्ध कराते हैं। और क्या कर, करना चाहिए हमें? झीलों को बचाना चाहिए और आर्द्र भूमि का संरक्षण करना चाहिए। मतलब ये ना हो कि हम देखते हैं कि तालाबों को पाट दिया और तालाबों को पाट के वहां मकान बना दिया, सड़क बना दिया। नहीं, ये सब पर्यावरण के विनाश का कारण है। और हमें लोगों को जागरूक करने के लिए सामाजिक वानिकी, मतलब समूह के द्वारा पेड़ पौधे लगाना, जैसे आप लोग समय समय पर अपनी शाला में वृक्षारोपण करते हैं ना, उसी तरीके से सामाजिक वानिकी के द्वारा और वन महोत्सव समय समय पर, जैसे कि हम अपने जन्मदिन पर भी ऐसा कर सकते हैं कि हम लोगों को किसी के जन्मदिन पर पेड़ ही उपहार में दे, पेड़ मतलब पौधे गमलों में लगाकर हम दे उन्हें और इस तरह उन्हें प्रोत्साहित करें। और बच्चों, नेचर कैंप का आयोजन भी होना चाहिए। मतलब समय समय पे हमें प्राकृतिक जगहों पर घूमने जाना चाहिए और उन जगहों पर रहकर उस जगह का आनंद लेना चाहिए कि प्रकृति के निकट जाकर हमें कैसा लगता है, किस तरीके से हम वहां पे मैनेज करेंगे, हम प्रकृति के साथ किस तरह संतुलन बनाएंगे। पहले स्काउट और गाइड के जो कैंप लगा करते हैं, इनमें हमें प्रकृति के नजदीक जाने का मौका मिलता है। और देखिए, कानून का निर्माण भी प्राकृतिक वनस्पति को और जीवों को बचा सकता है कि अगर कोई शिकार कर रहा है तो उसको सजा दी जाए, जो पेड़ पौधे काट रहे हैं उनसे भी जुर्माना लिया जाए। तो एक हमको संस्था मिलती है CITES, ये वर्ल्ड लेवल पर है। इसका फुल फॉर्म देखिए, the convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. बहुत भारी भरकम शब्द है ना। इसमें आप दो चीज देखिए कि ट्रेड है, TRADE trade यानी व्यापार हो गया, और एंडेंजर्ड है मतलब खतरे में। तो जो प्राणी खतरे में है उनको बचाना है, संरक्षित करना है, ऐसे पौधे या पेड़ या फिर वन्य जीव भी हो सकते हैं। तो इनको फौना और फ्लोरा, फौना हो गए जंतु और फ्लोरा हो गए पेड़ पौधे। तो इनको बचाने के लिए एक सूची तैयार की गई है विश्व स्तर पे। पशु कितने हैं उसमें? पाँच हज़ार दिख रहे हैं। और पौधों की कितनी जातियाँ ली हैं? अट्ठाईस हज़ार। तो जो विश्व स्तर पे इन चीज़ों का व्यापार होता है, उसमें आश्वस्त किया जाता है कि जो संरक्षित प्राणी हैं, उनके अंगों का किसी तरह से व्यापार नहीं किया जाएगा, उनका लेन देन नहीं होगा, है ना? तो इस तरीके से वन और वन्य जीवों को बचाने का प्रयत्न किया गया है। अब आगे देखते हैं। भालू हो गया, डॉल्फिन है, कैक्टस के पौधे, प्रवाल, आर्किड और एलो, ये सभी क्या हैं? संरक्षित चीज़ों के कुछ नाम हैं। देखिए, ये पक्षी आपको दिखाई दे रहा है। कभी आपने अपने घरों में, अपने गांवों में देखा होगा कि लकड़ी पे टक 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 की आवाज़ करने वाला एक पक्षी हुआ करता था, कठफोड़वा। अब मुझे नहीं पता कि आपके गाँव, आपके घर के पास अब वो दिखाई देता है या नहीं दिखाई देता। तो कठफोड़वा को ही कहते हैं वुड पैकर, और उसी का एक विशेष प्रकार है ये आइवरी बिल्ड वुड पैकर। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ये, लेकिन अब इसका अस्तित्व खतरे में है। और देखिए दूसरे चित्र में आर्किड है, ये कितना सुंदर फूल है इसका। हम छोटे मोटे जो कॉमन फ्लावर्स होते हैं उसके प्लांट अपन घर पे लगाते हैं ना, तो ये बहुत ही पहले तो ये पेड़ों पर लगा होता है, मैंने खुद देखा है महुए के पेड़ पर, आम के पेड़ पर ये अलग से उग जाता है और उस पेड़ से ही कुछ पोषण लेता है और इसमें बहुत प्यारे कई रंगों के फूल खिलते हैं। तो अब ये होता है या नहीं जंगल में, ये तो पता लगाना पड़ेगा। अब संरक्षित किया गया है मतलब कम हो गया है, खतरे में पड़ गया है, है ना? तो ये है प्रकृति की सुंदरता। अब नीचे देखिए और भी कुछ चीजें हैं जो गायब हो गई हैं। कृष्ण मृग, इसका शिकार करने के आरोप में तो आपने सुना होगा कि बड़े किसी हीरो को सज, के ऊपर कानूनी कार्रवाई भी हो रही थी। इससे पता चलता है कि कृष्ण मृग संरक्षित जीव है, है ना? काला हिरण या ब्लैक बग इसे हम कहते हैं। तो इन सभी प्रतिक्रियाओं के द्वारा, इन क्रियाओं के द्वारा हमें पेड़ पौधों और वनों का क्या करना है? संरक्षण करना है। विश्व पर्यावरण दिवस हमें इसी बात का संदेश देता है बच्चों कि पूरी पृथ्वी को अगर बचाना है हमें तो पृथ्वी सिर्फ मनुष्य की नहीं है, बल्कि इन सब का भी पृथ्वी पर उतना ही हक है जितना कि हमारा है। तो क्यों ना हम सभी मिलजुल कर सह अस्तित्व का पालन करें, है ना। अब देखते हैं बच्चों, आज की कक्षा में आपके लिए कुछ प्रश्न हैं, तो उत्तर को नीचे करना पड़ेगा थोड़ा। इनमें हम आपको तीन विकल्प देंगे और आपको सही विकल्प चुनना है, ठीक है। पृथ्वी का सबसे अधिक मूल्यवान पदार्थ क्या है? अ लवणीय जल, ब अलवणीय जल और तीसरा है आसुत जल। आपको सही उत्तर बताना है, अगर आप सुन रहे हैं तो बताइए। इसका उत्तर है लवणीय जल। नहीं, इसका उत्तर लवणीय जल नहीं होगा, अलवणीय जल होगा बच्चों। यहाँ पे त्रुटि है उत्तर में, अलवणीय मतलब जिसमें नमक ना हो, वो सही उत्तर है। आप याद रखेंगे ब सही उत्तर है, है ना। मीठा जल मूल्यवान पदार्थ है। फिर दूसरा प्रश्न देखेंगे, स्प्रिंकलर क्या है? तो स्प्रिंकलर क्या है? अ कीटनाशक है, ब जैविक खाद है, स सिंचाई का उपकरण है। और इसका उत्तर है स सिंचाई का उपकरण है। अब तीसरा प्रश्न लेते हैं, शहतूत के पेड़ पर पाए जाते हैं। अ भूसा कीड़ा, ब रेशम का कीड़ा, स माहो कीड़ा। तो आपको पता ही होगा शहतूत के पेड़ पर कौन सा कीड़ा पाया जाता है? रेशम का कीड़ा, जिससे बनते हैं रेशमी वस्त्र। चौथा प्रश्न है, एक अपमार्जक के रूप में कार्य करता है, गिद्ध, तोता या फिर बुलबुल। आपको पता है अपमार्जक यानी जो पर्यावरण की स्वच्छता का काम कर रहा था, जो मरे हुए जीव जंतु के शरीर को खाकर अपना काम चला रहा था, वो कौन है? जी हाँ, वो है गिद्ध। तो इसका उत्तर हुआ अ गिद्ध। और पांचवा प्रश्न भी देख लेते हैं बच्चों, भारत में हाथियों के लिए प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? अ, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान, ब, शिवपुरी राष्ट्रीय उद्यान, स, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। तो मैंने आपको क्लास के शुरू में बताया था हाथी का चित्र दिखाते हुए कि असम में स्थित काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान हाथियों के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, तो सही उत्तर है स। तो यहाँ तो ये हमारा कक्षा कार्य हो गया। अब आपको मैं गृह कार्य के प्रश्न और उसको उत्तर लिखने का तरीका भी आपको बता देती हूँ। देखिए, पहला प्रश्न है गृह कार्य का, जल संसाधनों का संरक्षण कैसे कर सकते हैं, उपाय बताइए। तो बच्चों, इसमें आपको बताना है कि जल हमें किन-किन साधनों से प्राप्त होता है और उनमें प्रदूषण जो होता है उसको रोकने के लिए क्या उपाय हम कर सकते हैं, ये आपको पॉइंट बनाकर लिखना है। दूसरा प्रश्न है, प्राकृतिक वनस्पतियां हमारे जीवन में क्या महत्व रखती हैं, ये आपको बताना है। तो प्राकृतिक वनस्पतियों का जो उपयोग है कि कैसे हम घर बनाने में, हमारे खाने पीने में, ऑक्सीजन को वायुमंडल में संतुलित मात्रा में बनाए रखने में, इस तरीके से आपको लिखना है। जैसे अपरदन के द्वारा अपरदन को रोककर मिट्टी को बचाने का काम करता है, ये सबको आप पॉइंट बना के लिखेंगे। तीसरा प्रश्न है, वन्य पशु हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी हैं? तो पशु भी हमारे बहुत काम आते हैं। पशुओं से जैसे भेड़ के बालों से क्या बनता है, ऊन बनता है, इस तरीके से आपको लिखना है। और जो मांसाहारी लोग होते हैं उनके लिए मांस का काम भी पशुओं के द्वारा होता है। तो ऊन हो गया और मांस हो गया। इसके अलावा दूध भी हमें पशुओं से ही प्राप्त होता है, तो इनको आप क्रम से लिखेंगे। चौथा प्रश्न है, समाचार पत्रों से उन खबरों की कटिंग एकत्र कीजिए जिसमें वन और वन्य जीवों, वनस्पतियों के बारे में समाचार तथा चित्र आए हों। तो बच्चों, आपके यहाँ समाचार पत्र आता ही होगा, तो आप उनको नियमित रूप से पढ़ें और आप देखेंगे कि समाचार पत्र में हर प्रकार की खबरें आती हैं। वो राजनीति की भी होती हैं, खेल की भी होती हैं, विश्व स्तर की राजनैतिक खबरें भी होती हैं। तो उसमें आपको दिखेगा कहीं ना कहीं पे वन से संबंधित, पेड़ पौधों से संबंधित समाचार आता है, चाहे रोज ना आए पर बीच-बीच में आता है। तो इनकी कटिंग आपको इकट्ठा करनी है और उसको हाईलाइट करना है कि उस समाचार में किस बात पर जोर डाला गया है। जैसे अभी हमने देखा कि 31 तारीख से हमारे प्रदेश में बेमेतरा नामक जो स्थान है वहां पर बर्ड वॉचिंग के बारे में कोई कार्यक्रम चल रहा है, है ना। और इसी के, इसके अलावा हमने एक समाचार, हाँ परसद, हाँ गिधवा और परसदा, ये दो नाम सर बता रहे हैं। तो यहाँ पर आ, हमें पता चल रहा है कि हमारी जो सरकार है वो इस दिशा में कितनी जागरूक है, है ना। हमारे प्रदेश में कई प्रवासी पक्षी आते हैं और उनको देखकर हम उनके बारे में अपना ज्ञान बढ़ा सकते हैं। और इसके अलावा एक योजना भी चलाई जा रही है, एक पुस्तक का अभी अनावरण किया गया है मुख्यमंत्री जी के द्वारा, जिसमें महिलाओं को जो वन सामग्री है, वनोपज है, वनोपज के ऊपर आधारित रोजगार से महिलाओं को किस प्रकार जोड़ा जाए, इस विषय पर एक पुस्तक है और उसका यहाँ पे उद्घाटन किया गया है। तो हमें ये पता चल रहा है कि हमारी जो सरकार है वो वनों और वन्य जीवों को लेकर कितनी जागरूक है। तो इस तरीके से आप समाचार पत्रों से खबरों की कटिंग एकत्र करके उसकी फाइलिंग कर सकते हैं। तो ये आज का हमारा पाठ जो है वो यहाँ पर समाप्त होता है बच्चों। और मुझे आशा है कि आपको भूमि, जल, मृदा, इसके अलावा वनस्पति और वन्य जीवों के बारे में एक समझ विकसित हुई होगी कि पृथ्वी पर हम अकेले ही नहीं हैं, बल्कि ये सब भी हमारे साथ हैं। और अगर जैसे किसी गाड़ी का एक चक्का अलग निकाल दिया जाए तो गाड़ी चलेगी क्या? नहीं चलेगी। उसी प्रकार अगर हमारे जैव मंडल से, हमारे पारितंत्र से किसी एक चीज को कम कर दे तो हमारा गुजारा नहीं चल सकता। एक छोटे से कीड़े का भी अपना स्थान है। जैसे अगर हमें सीढ़ियां चढ़ना है, एक सीढ़ी को हम काट देंगे बीच में तो वहां तो गैप रह जाएगा, है ना, और हमें कूद कर जाना पड़ेगा, वहां पे एक खाली जगह आ गई, रिक्त हो गया, तो चक्र पूरा नहीं हो सकता। तो बच्चों, आप सब इस चीज को ध्यान में रखेंगे और पौधा लगाने के लिए और जो आपके घर के आसपास पशु हैं, जो पालतू पशु हैं, उन सबको लेके आपके मन में संवेदना होनी चाहिए। आप अपने घर का बचा हुआ खाना उन्हें देकर उनकी भी रक्षा कर सकते हैं। आप अपने गिलास के बचे हुए पानी को, जिसको आप यूं ही फेंक देते हैं, उसे आप गमले में डाल सकते हैं और वो पौधा हरा भरा होकर मुस्कुराएगा और आपको बोलेगा thank you. इसी के साथ हमारी आज की कक्षा समाप्त करने की इजाजत चाहती हूँ। धन्यवाद।
Thank you ma'am.
Welcome बेटा।